हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं दुर्गेश जायसवाल, मेरे YouTube channel E-Learning With Durgesh में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, likhit pariksha को ध्यान में रखते हुए कि जो साथी हमसे जुड़े हुए हैं वो साथी बेहतर स्कोर कर सके, इसके लिए मैंने आप लोग के लिए 550 प्रश्नों का संग्रह लेकर आया हूँ। यह प्रश्न विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं या ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। हम आशा करते हैं यहाँ से आपके 10 से 15 प्रश्न आपके परीक्षा में जरूर पूछे जाएंगे। इसमें सभी विषयों का समावेशन है। सभी विषयों का मतलब सामान्य ज्ञान, सामान्य ज्ञान के 550 प्रश्न ऐसे हैं जो likhit pariksha के साथ साथ प्रदेश में होने वाली सभी भर्ती परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, जिनमें सामान्य ज्ञान का, को विषय के रूप में या सिलेबस में उन्हें दर्जा मिला हुआ है। चलिए दोस्तों, बिना समय गंवाए हम लोग आगे पढ़ना शुरू करते हैं। अच्छा हाँ, एक बात बता दें, अगर वीडियो आपको साफ ना नजर आ रहा हो, आप वीडियो क्वालिटी यहाँ ऊपर टच करके यहाँ क्लिक करके आप बढ़ा सकते हैं। और चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। हम लोग ना नंबरिंग नहीं पढ़ेंगे, केवल हम लोग प्रश्न पढ़ते चलेंगे, आप सुनते चलिएगा। एक दो बार पढ़ेंगे आपको पूरी तरह से याद हो जाएगा। यहाँ से प्रश्न आते हैं। किस पर्वतीय दर्रे से होकर भारतीय तीर्थयात्री मानसरोवर झील तथा कैलाश पर्वत घाटी के दर्शन हेतु जाते हैं? लिपुलेख दर्रा। अब जो मानसरोवर के में तीर्थयात्री भारतीय जाते हैं वह लिपुलेख दर्रा पार करके जाते हैं। यहाँ मानसरोवर झील, मानसरोवर झील का आपने कई बार जिक्र सुना होगा। जब भी आप नदी पढ़ते हैं तो मानसरोवर झील, राकस ताल, इनका जिक्र आपको मिलता है। कैलाश पर्वत, कैलाश पर्वत भी आप जानते रहिएगा कि काराकोरम श्रेणी जो हिमालय की सबसे उत्तर की चोटी है, तीन श्रेणियां हैं ना, कारा सबसे उत्तरी काराकोरम है, तो काराकोरम श्रेणी जब तिब्बत या नेपाल पहुंच जाती है तो उसका नाम बदल कर हो जाता है कैलाश पर्वत। तो ही कैलाश पर्वत घाटी में दर्शन के लिए जाते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? ऊपर अभी मानसरोवर हम लोग पढ़ रहे थे, तब तक आ गया, देख लीजिएगा दोस्तों, सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र। दोस्तों इसमें थोड़ा सा भी अंतर है, आगे हम नदी अगर पढ़ाएंगे तो आपको बताएंगे, लेकिन अभी आप लोग ये जानते रहिएगा कि मानसरोवर झील के पास, ध्यान दीजिएगा इसमें यह नहीं कहा है मानसरोवर झील से, मानसरोवर झील के पास सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थल है। अब कुल अक्षांश रेखा, अब ये देखिए पूरा ग्लोब हो गया, इस ग्लोब में कुल कितनी है? कुल 180 अक्षांश रेखाएं हैं। अक्षांश रेखा किसे कहते हैं? वे रेखाएं जो पूर्व से पश्चिम मिलाई जाने वाली रेखाओं को अक्षांश रेखा कहते हैं। इनकी बीच की दूरी लगभग एक सौ ग्यारह दशमलव एक तीन किलोमीटर होती है और एक दूसरे के समानांतर होती हैं। पूरे ग्लोब पर इनकी संख्या 180 है। चलिए दोस्तों, आगे हम लोग पढ़ते हैं। कुछ अक्षांश रेखाओं के प्रमुख नामकरण हैं जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश को ये जो ये देखिए इस समय ये है, इसे हम क्या कहते हैं? कर्क रेखा। साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश को मकर रेखा के नाम से हम जानते हैं। चलिए दोस्तों, और ऊपर आर्कटिक, नीचे अंटार्कटिका, साढ़े छाछठ साढ़े छाछठ। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अब। दोस्तों आगे हम लोग को पढ़ना था पृथ्वी के उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है। देखिए ये हो गई आपकी ग्लोब, इसके दोनों पूर्वी पश्चिम मिलाने वाली रेखा क्या कहते हैं? अक्षांश रेखा। माने दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली अर्धवृत्ताकार काल्पनिक रेखा को हम क्या कहते हैं? आप लोग जानते होंगे, क्या कहते हैं हम लोग? देशांतर रेखा कहते हैं। चलिए दोस्तों आगे पढ़ते हैं हम लोग। फिर दोस्तों आगे हम लोग पढ़ते हैं स्थल मंडल का तात्पर्य क्या है। देखिए स्थल मंडल क्या है, ये ये मान लीजिए पृथ्वी का मैंने एक त्रिज्या खंड काट लिया, तो यह क्या बता रहा है कि पृथ्वी की जो सबसे ऊपरी परत है या बाहरी पपड़ी जिसे क्रस्ट कहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, जिस यह है स्थल मंडल। चलिए दोस्तों और आगे बढ़ते हैं हम लोग। खैबर दर्रे में कौन से दो देश जुड़े हैं? खैबर दर्रे से देखिए दोस्तों, ये आपके लिए महत्वपूर्ण है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान खैबर दर्रे से आपस में जुड़े हुए हैं। कौन सा दर्रा? खैबर दर्रा। अब बिहार का शोक, देखिए बिहार का शोक किसे कहते हैं? कोसी नदी को बिहार का शोक करते हैं। यह सबसे ज्यादा भारत में रास्ता बदलने के लिए भी विख्यात है। चलिए दोस्तों आगे है जो हम लोग पढ़ते हैं। वर्ष 2006 के लगभग मध्य में निम्नलिखित हिमालय दर्रों में कौन सा भारत और चीन के बीच व्यापार बढ़ाने के लिए खोला गया था? नाथुला दर्रा। कौन सा? 2006 में भारत और चाइना के बीच व्यापार को बढ़ाने के लिए कौन सा दर्रा? नाथुला दर्रा खोला गया था। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित में कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? दोस्तों बेतवा, यह कहाँ? ये नीचे दक्षिण से उत्तर की तरफ प्रवाहित होती है, मालवा के पठार के पास। और अरे आपने नदी का नाम सुना होगा, केन बेतवा चंबल, हाँ उधर से ही निकलती है ये सब नदियाँ। चलिए दोस्तों आगे, उड़ीसा का शोक, उड़ीसा का शोक किसे कहते हैं? महानदी को उड़ीसा का शोक कहते हैं। अब पृथ्वी के किस भाग में निकल और लोहे की प्रधानता है? जी दोस्तों हम जानते हैं पृथ्वी को रासायनिक संरचना के आधार पर अंदर तीन भागों में बांटा गया है, ऊपर सियाल, सीमा और नीफे। सियाल मतलब क्या होता है? सिलिकॉन और एल्युमिनियम सबसे हल्के पदार्थ ऊपर है, सीमा सिलिकॉन और मैग्नीशियम, और नीफे सबसे नीचे है। यहाँ कहाँ पे है? सबसे नीचे, यहाँ पे इस भाग में क्या है? नीफे, निकिल और फेरस, फेरस माने लोहा। तो यह पृथ्वी की आंतरिक संरचना। ये दोस्तों और आगे आते हैं हम लोग देखते हैं एक्चुअरी डेल्टा नहीं बनाती। अब ये तो ऑप्शन दिया होता तो आपको बताते, लेकिन हमने क्या किया, प्रश्न उठाया है, इसलिए एक्चुअरी डेल्टा कौन नहीं बनाती? महानदी नहीं बनाती।
आगे देखते हैं हम लोग, आगे हम लोग पढ़ते हैं। अब अब है बोस्निया का सबसे प्रमुख पर्वत कौन सा है? डिनेरिस, डिनेरिक आल्प्स। कौन सा? डिनेरिक आल्प्स। आगे देखते हैं दोस्तों, कोला प्रायद्वीप किस देश में स्थित है? तो रूस में। कौन सा? कोला प्रायद्वीप कहाँ स्थित है? रूस, वर्तमान रसिया में। चलिए दोस्तों और आगे देखते हैं हम लोग। अब आगे देखते हैं हम लोग, छोटा नागपुर पहाड़ी प्रदेश सबसे प्रमुख नगर कौन सा है? तो छोटा नागपुर के बारे में जान लीजिएगा। छोटा नागपुर का पठार कहाँ पे है? झारखंड में, नागपुर में नहीं है। तो इसका सबसे प्रमुख नगर इस पर है कौन सा? रांची, तो झारखंड की राजधानी है। आगे कोचीन का जुड़वा नगर एर्नाकुलम, यह महत्वपूर्ण है। कोचीन का जुड़वा नगर कौन सा? एर्नाकुलम। चलिए, विश्व का एकमात्र हिंदू राष्ट्र नेपाल, लेकिन अब जब से संविधान लागू हो गया है यहाँ पे भी पंथ निरपेक्ष या धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र हो गया, लेकिन इसके पहले यह पूर्ण हिंदू राज्य था नेपाल। पृथ्वी की अनुमानित आयु 400 करोड़ वर्ष है और पृथ्वी 4.6 अरब वर्ष पूर्व इसकी क्या हुई थी? उत्पत्ति हुई थी। आगे देखते हैं, सन 1902 में भारत की सबसे पहली जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थापित की गई थी? शिव समुद्रम, मोस्ट इंपॉर्टेंट, शिव समुद्रम में भारत की पहली जल विद्युत परियोजना शिव समुद्रम में स्थापित की गई थी। आगे, भारत में सर्वप्रथम कोयला उत्पन्न किस स्थान पे प्रारंभ किया गया? रानीगंज। दोस्तों ये महत्वपूर्ण है, भारत में सबसे पहले कोयला उत्खनन कहाँ प्रारंभ हुआ? रानीगंज। निम्न में किसकी वृद्धि प्रतिशत में देश की सबसे तीव्र गति से हो रही है? महिला साक्षरता। महिला साक्षरता लगातार बढ़ रहा है, हर जब भी जनगणना हो रही है उस समय लगातार महिला साक्षरता में इजाफा देखने को मिल रहा है। <clears throat> निर्माण की दृष्टि से निम्न में से कौन सी चट्टान सर्वाधिक प्राचीन? आग्नेय शैल, क्योंकि पृथ्वी की उत्पत्ति के बाद जो सबसे पहला चट्टान बना था उसका नाम क्या था? आग्नेय शैल। माने लावा के ठंडा होकर जमने से जिस चट्टान का निर्माण होता है उसे आग्नेय शैल कहते हैं। इस शैल में क्या होते हैं? जीवाश्म नहीं पाए जाते। इसके दो कारण हैं। पहला कारण, इसे पृथ्वी की प्राथमिक शैल, प्राइमरी रॉक्स भी कहते हैं, क्योंकि जब पृथ्वी का निर्माण हुआ था उस समय यह चट्टान नहीं थी, इसलिए इसलिए इसे प्राथमिक शैल कहते हैं। और इसमें जब इसका निर्माण हुआ था पृथ्वी पर कोई जीवधारी न होने के कारण इसमें कोई जीवाश्म नहीं पाए जाते। दूसरा कारण, यह लावा के ठंडा होने के कारण जो चट्टान बनती है उसे आग्नेय शैल कहते हैं। तो लावा का टेम्परेचर इतना ज़्यादा होता है कि उसमें कोई भी जीव जंतु आए तो तुरंत गल जाएगा, इसलिए आग्नेय शैल में इस प्रकार आग्नेय शैल में जीवाश्म नहीं पाए जाते, इसमें सोना चांदी अन्य धातुओं की प्रमुखता होती है। <clears throat> चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन से महाराष्ट्र में स्थित है? अमरनाथ, सॉरी, अम, आ, कौन सी महाराष्ट्र में नहीं है? तो महाराज अमरनाथ की गुफा ये कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में। अब प्रश्न क्या दिया है? हाँ दोस्तों, आप लोग परीक्षा में प्रश्न सॉल्व करते समय इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा, नहीं है शब्द का। तो महाराष्ट्र में नहीं है तो अमरनाथ की गुफा कहाँ पे है? जम्मू एंड कश्मीर में है। <clears throat> विश्व की सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कोटापैक्सी कहाँ पे है? फिलीपींस में। यह एशिया में ही आता है। फिलीपींस आपने देखा होगा। अगर हम यहाँ पे, अगर ये भारत मान लिया जाए तो यहाँ जावा, सुमात्रा, इंडोनेशिया इसी के पास में है फिलीपींस। निम्न आ, किस क्षेत्र में विश्व की सर्वाधिक पशुओं का मांस उत्पादित किया जाता है? पंपास क्षेत्र, अर्जेंटीना, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है ये। सबसे ज्यादा पशुओं का मांस उत्पादित किया जाता है पंपास क्षेत्र। ये कहाँ पे है? अर्जेंटीना। अर्जेंटीना कहाँ है आपका? दक्षिण अमेरिका। निम्न में से कौन सी स्थलाकृति ज्वालामुखी क्रिया से संबंधित नहीं है? अच्छा, गेसर। गेसर देखिए, ज्वालामुखी से क्रिया के बाद के, के बाद कोई स्थलाकृति नहीं है। गेसर का मतलब ये होता है, आपने गीजर सुना होगा ना, उसी तरह है ये धुआरे गीजर। जब ज्वालामुखी विस्फोट होने के बाद स्थान पर से कभी-कभी गर्म पानी के फवारे निकलते हैं, उसे क्या कहते हैं हम? गेसर कहते हैं। ये कोई स्थलाकृति नहीं है। निम्न में से <clears throat> कौन पृथ्वी का एक अस्थायी खंड नहीं है? हिमालय। यह प्रतिवर्ष दो सेमी के दर से बढ़ रहा है। और आज जहाँ हिमालय है, कभी यहाँ पे क्या लहराता था? एक तैतीस महासागर लहराता था, लेकिन यहाँ आज विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी हिमालय है। कौन सी अधात्विक खनिज है? तो जिप्सम अधात्विक खनिज है। यदि पृथ्वी एवं अंतरिक्ष के बीच से वायुमंडल को हटा दिया हुआ माना जाए तो आसमान का रंग कैसा होगा? काला। यदि अंतरिक्ष और वायुमंडल और पृथ्वी के बीच वायुमंडल हटा दिया जाए, अंतरिक्ष का रंग कैसा हो जाएगा? काला दिखेगा। ध्यान दीजिएगा। निम्न में से कौन सी नदी पश्चिमपाद डेल्टा का निर्माण करती है? मिसिसिपी। उत्तरी अमेरिका की है मिसिसिपी और मिसौरी। ये पश्चिमपाद डेल्टा का निर्माण करती है, मतलब पक्षियों के पैर जैसा, इस तरह से जैसे पक्षी के पैर होते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? तो आयरन अंदर साइड। चलिए प्रश्न नहीं है तो आपको समझा देते।
सेरीकल्चर किससे उत्पादित है? रेशम से। सेरीकल्चर रेशम से, यह महत्वपूर्ण है आपके लिए। किस राज्य में सबरीमाला स्थित है? सबरीमाला केरल में, यह करंट अफेयर भी आपका है। सबरीमाला में महिलाओं के प्रवेश को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में अपना फैसला दिया। यहाँ पे महिलाओं का प्रवेश हो सकता है नहीं, इसके पहले सबरीमाला में महिलाओं का प्रवेश वर्जित था। भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रेणी कौन सी है? अरावली पर्वत श्रेणी, जो राजस्थान में है, जिसका ज्यादातर हिस्सा राजस्थान में है। ओकाएश्वर जल विद्युत संयंत्र ऊर्जा उत्पादन होती है कितना? 520 मेगावाट। कितना? 520 मेगावाट। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग। तुलबुल परियोजना, ये सबसे ज्यादा पूछा था। तुलबुल परियोजना किस नदी पर है? झेलम नदी पर। किस नदी पर? झेलम नदी पर। आगे सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर? सरदार सरोवर, नर्मदा, तुलबुल, झेलम। और आगे आते हैं, मालवीय पर क्षेत्र की सबसे प्रमुख विशेषता क्या है? शुद्ध क्षेत्रफल। चलिए यह ज्यादा महत्वपूर्ण आपके लिए नहीं है। सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग किस भाषा में किया गया था? ग्रीक भाषा में। ग्रीक भाषा में सबसे पहले इंडिया शब्द का प्रयोग ग्रीक भाषा में किया गया था। गहरी जड़ों वाली फसलों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त है? काली मिट्टी। कपास के लिए भी सबसे प्रमुख मिट्टी कौन सी है? काली मिट्टी। निम्नलिखित में से किस फसल को प्रति हेक्टेयर अधिक जल की आवश्यकता पड़ती है? गन्ना। पिछली बार सी लिखित परीक्षा में क्वेश्चन था, उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा गन्ना उत्पादन। निम्नलिखित में से किसकी गणना नकदी फसल के अंतर्गत की जाती है? नकदी फसल, कपास, चाय, जूट, ये सब क्या है? नकदी फसल। माउंट एवरेस्ट दुनिया की सबसे ऊंची चोटी आठ हजार आठ सौ अड़तालीस, कहीं आठ आठ हजार आठ सौ पचास मीटर में मिलता है। विश्व की दूसरी सर्व सर्वोच्च चोटी आप जानते हैं के टू गॉडविन ऑस्टिन, यह भारत की भी सबसे ऊंची चोटी है। और ये कैलाश पर्वत अर्थात काराकोरम, अगर हम अगर इस तरह से हम जम्मू कश्मीर को देखें तो तो हमें मिलता है यहाँ पे देखिए काराकोरम, ये है ट्रांस हिमालय का सबसे पूर्वी हिस्सा, इससे आगे जाके हम इसे कैलाश पर्वत के नाम जानते हैं। इसकी जो सबसे ऊंची चोटी यहाँ पर स्थित है वो आपका क्या है? के टू गॉडविन ऑस्टिन, जिसकी ऊंचाई है छियासी सौ ग्यारह मीटर। यह भारत की सबसे ऊंची चोटी है, किंतु यह भारत के सीमा के अंदर अवस्थित नहीं है। यह कहाँ पे? पी ओ के माने पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, पाक अधिकृत कश्मीर में है, जिसकी राजधानी यहीं पे मुर्शिदाबाद है।
पीओके की राजधानी क्या है? मुर्शिदाबाद। और ये कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर। लेकिन ये हमारे देश का हिस्सा है, इसलिए हम इसे अपने देश के अंतर्गत ही अध्ययन करते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग। नदियों द्वारा, अच्छा एक बात बता दें यहाँ पे, और भारत में सीमा के अंदर स्थित हिमालय की सबसे ऊंची चोटी तो वो है आपका कंचनजंगा। वो है कितना है आपका? ये है माउंट एवरेस्ट आठ आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर। के टू, के टू कितना है? छियासी ग्यारह मीटर और पचासी अंठानवे मीटर है आपका। सिक्किम में स्थित है कंचनजंगा, सब मीटर में ही है। आगे आते हैं हम लोग। नदियों द्वारा अपने किनारे पर प्राकृतिक रूप से बनाए गए बांधों को किस नाम से जानते हैं? तटबंध के नाम से जानते हैं। जो नदियों द्वारा अपने किनारों पर बांध बनाते हैं प्राकृतिक रूप से, वो क्या कहलाते हैं? तटबंध कहलाते हैं। चलिए दोस्तों और आगे देखते हैं हम लोग। कालीमंतम किस द्वीप का अंग है? बोर्नियो। बोर्नियो भी देख लीजिए कहाँ पे है। Borneo, Singapore, Java, Sumatra, Indonesia सब भारत के पूर्व में है। अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं सब पूर्व में है, बंगाली खाड़ी के पूर्व में स्थित है। खारी नदी किस, जिस अपवाह तंत्र का अंग है वह है बंगाल की खाड़ी का अंग है। खारी नदी किसकी है? बंगाल की खाड़ी। आगे देखते हैं दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा जिला जैसलमेर कौन सा है? जैसलमेर। निम्नलिखित में से कौन से जलधारा अटलांटिक महासागर में प्रवाहित होती है? सुसीमा की धारा। ये कौन सी धारा है? अटलांटिक महासागर में होती है, मतलब ये कई विकल्प रहता है उस पर मिल जाता है आपको। ठंडी तथा भारी वायु द्वारा गर्म एवं हल्की वायु के ऊपर उठा देने से निर्मित वाताग्र क्या कहलाता है? शीत वाताग्र। कौन सा वाताग्र? शीत वाताग्र। निम्नलिखित में से किस उद्योग को धुरी उद्योग का आभार कहा जाता है? लौह इस्पात उद्योग को। कौन सा? लौह इस्पात उद्योग का। निम्नलिखित में से किसे प्राकृतिक का सुरक्षा वाल्व ज्वालामुखी को प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? आगे देखते हैं दोस्तों हम लोग, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में मेन सेंट्रल थ्रस्ट, ये मेन सेंट्रल थ्रस्ट क्या है? यह बृहद हिमालय और लघु हिमालय को अलग करने वाली बीच की क्या है? एक डिवाइडर का काम करती है। इसे क्या कहते हैं? मेन सेंट्रल थ्रस्ट कहते हैं। यह यह बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच की क्या है? कड़ी है, या दोनों को अलग करने वाली रेखा है।
आगे देखते हो, प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने धातु कौन सी है? जस्ता। जस्ता प्रकृति में पाए जाने वाली स्वतंत्र रूप या धातु है। दोस्तों अब इसके बाद अगले वीडियो हम लोग देखते हैं कि नहीं तो ये वीडियो लंबा हो जाएगा। दोस्तों मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, यह आप सभी के लिए, सभी परीक्षाओं के लिए सबसे महत्वपूर्ण है, इसलिए मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप अपने सभी ग्रुप में भेज दें। यदि आप जिस तरह मैंने आपकी मदद की इन प्रश्नों को कहीं से ला के आप तक पहुंचाने का, उसी तरह आप भी मेरी मदद करना चाहते हैं, इसे शेयर जरूर कर दीजिएगा। मेरी ये रिक्वेस्ट है आपसे, इस वीडियो को आप जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतने लोगों का फ़ायदा होगा। और अगर आपकी आत्मा का आवाज़ आए तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट में जो समस्या है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसी तरह मैं आपको लगभग 550 प्रश्नों का संग्रह जनरल स्टडी में दूंगा, जहां से मेरी गारंटी है कि 15 प्रश्न विविध और जो जीएस का पोर्शन मिलाकर रखा गया है वहां से आपके लगभग साढ़े पाँच सौ में से आपके 15 प्रश्न हूबहू या किसी तरह घुमाकर पूछे जा सकते हैं। इसलिए दोस्तों मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, सभी को शेयर करें, लाइक करें। यदि आप, अगर आपको लगे कोई सुझाव तो कमेंट बॉक्स में सुझाव जरूर दीजिएगा। इसकी पीडीएफ मेरे Telegram पे या E-Learning With Durgesh Facebook page पे जल्द ही उपलब्ध हो जाएगा। आप सभी को मेरी तरफ से ढेरों शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।